Hello friends, trickymechanical में स्वागत है आपका। इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं mechatronics का लेक्चर नंबर 13, जिसके अंदर हम लोग कवर करेंगे temperature sensor as well as capacitive sensor. ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो जैसा कि फ्रेंड्स इस स्लाइड में आप लोग देख पा रहे होंगे, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे टेम्परेचर सेंसर की। तो टेम्परेचर सेंसर के अंदर हम लोग करेंगे क्या, जैसा कि हमको पता है सेंसर क्या करता है, सेंसर एक फिजिकल इनपुट लेगा और एज एन आउटपुट हमको देगा इलेक्ट्रिकल सिग्नल। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी होने वाली है, हम लोग एज एन इनपुट टेम्परेचर लेंगे, ठीक है, और उसको हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, आइदर वोल्टेज के फॉर्म में और करंट के फॉर्म में उसको मेजर करेंगे, ठीक है। या आप बोल सकते हो आउटपुट के फॉर्म में हमको या तो वोल्टेज मिलेगा या फिर करंट मिलता है एज एन इलेक्ट्रिकल सिग्नल, ठीक है। तो फ्रेंड्स बात की जाए टेम्परेचर मेजरमेंट सेंसर के फंक्शन की, तो इसका फंक्शन होता है to measure the surrounding temperature, ठीक है। अगर बात करते हैं इसके एप्लीकेशन एरियाज़ की, तो इसका बहुत ही वाइड स्कोप है। जहाँ भी आपकी इलेक्ट्रिकल फर्नेसेस होंगी, जितनी भी आपकी ब्लास्ट फर्नेसेस होती हैं, या जो भी आपके इंजन के एग्जॉस्ट का टेम्परेचर होता है उसको मेज़र करने के लिए, गैस टर्बाइन ब्लेड का टेम्परेचर मेजरमेंट करने के लिए, तो फ्रेंड्स जहाँ कहीं भी आपको स्मॉलेस्ट से स्मॉलेस्ट टेम्परेचर के अंदर इंक्रीमेंट जो हो रहा है उसको मेज़र करना है, तो आपको टेम्परेचर मेजरमेंट सेंसर की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये कितने टाइप के होते हैं। तो बेसिकली दो टाइप के होते हैं, आइदर कॉन्टैक्ट टाइप और नॉन कॉन्टैक्ट टाइप, ठीक है। तो फ्रेंड्स नाम से ही क्लियर है कि जितने भी आपके कॉन्टैक्ट टाइप के सेंसर होंगे उनके अंदर सेंसर्स डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में रहेंगे उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के जिसका हमें टेम्परेचर मेजरमेंट करना है, ठीक है। सिमिलरली बात की जाए नॉन कॉन्टैक्ट टाइप की, तो नॉन कॉन्टैक्ट टाइप के अंदर जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो सेंसर्स के साथ डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में नहीं रहता है, ठीक है, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं नॉन कॉन्टैक्ट टाइप। अब ये डायरेक्टली अगर कॉन्टैक्ट में नहीं रहेगा तो किस तरीके से टेम्परेचर को मेजर कर रहा होगा, with the help of radiation, ठीक है। तो जैसा कि फ्रेंड्स हम लोग जानते हैं कि हर वो बॉडी जिसका टेम्परेचर जीरो केल्विन से ऊपर है वो certain amount of radiation emit करता है, ठीक है। तो सेम प्रॉपर्टी का हम लोग यूटिलाइजेशन करते हैं non contact type measuring sensor में, ठीक है। तो friends non contact type temperature sensor कौन कौन से होते हैं, पायरेनोमीटर, पायरोमीटर, तो इनके नाम हम लोग ने ऑलरेडी सुने हुए हैं और ये सारी चीज़ें हम लोग ने रिन्यूएबल एनर्जी में जब हम लोग सोलर टेम्परेचर मेजरमेंट करते थे वहाँ पे इनको हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर बात की जाए हमारे सिलेबस के अंदर यहाँ पे हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे कॉन्टैक्ट टाइप टेम्परेचर सेंसर, जिसके अंदर हम लोग फिनिश करेंगे thermocouple, rtd और thermistor, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब हम लोग स्टार्ट करते हैं कॉन्टैक्ट टाइप का। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट सेंसर है वो है हमारा रेजिस्टेंस टेम्परेचर डिटेक्टर, जिसको हम लोग बोलते हैं rtd, ठीक है। तो फ्रेंड्स rtd के अंदर जो हमारा इनपुट रहेगा वो एक टेम्परेचर होगा जिसको हम लोग को मेज़र करना है, ठीक है। और एज एन आउटपुट हमें यहाँ क्या मिलेगा, एज एन आउटपुट हमको मिलता है वोल्टेज, और most of the time generally जो आउटपुट हमें मिलता है वो माइक्रो वोल्ट में मिलता है, ठीक है। तो आप इस तरीके से भी समझ सकते हो कि यहाँ पे हम लोग स्मॉलेस्ट से स्मॉलेस्ट टेम्परेचर इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट को मेज़र करते हैं, तो उसी सेम रिस्पेक्ट में जो हमारा वोल्टेज मिलेगा।
उसकी वैल्यू भी बहुत ही स्मॉल होती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यही है हमारा first point. In this type of sensor as an input we use temperature, as an output we get voltage, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स जान लेते हैं कि rtd का सेटअप कैसा होता है। तो यहाँ पे हम लोग को मालूम है जो rtd है वो एक कॉन्टैक्ट टाइप टेम्परेचर सेंसर है, ठीक है। दैट मीन जिस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का हमें टेम्परेचर मेजर करना है वो डायरेक्टली फिजिकल कॉन्टैक्ट में रहेगा हमारे सेंसर के साथ, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जिस पर्टिकुलर बॉडी का टेम्परेचर हमें मेजर करना है उससे कॉन्टैक्ट में रहेगा वायर, ठीक है। इस rtd के सेटअप में एक वायर रहेगा जो कि डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में रहेगा उस पर्टिकुलर बॉडी के साथ जिसका टेम्परेचर मेजर करना है। अब इस वायर का अपना कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, जैसा कि हम लोग जानते हैं rho L divided by A से, ठीक है। वो रेजिस्टेंस क्या होगा, वो जैसे जैसे जिस बॉडी का टेम्परेचर मेजर करना था वो इंक्रीज करेगा, ठीक है। बॉडी का टेम्परेचर जैसे ही इंक्रीज करेगा तो उस वायर का जो रेजिस्टेंस है वो वेरी करेगा, और अगर रेजिस्टेंस वेरी कर रहा है तो उसका यूज हम लोग कर सकते हैं व्हीट स्टोन ब्रिज में, ठीक है। व्हीट स्टोन ब्रिज जो हम लोग ने लेक्चर नंबर 12 के अंदर पढ़ा था बहुत ही अच्छे से डिटेल में। तो अगर आपका रेजिस्टेंस वेरी कर रहा है तो जो आपका व्हीट स्टोन ब्रिज होता है वो अनबैलेंस हो जाता है, और अनबैलेंस होने के कारण हमको टर्मिनल के अक्रॉस वी नॉट वोल्टेज देखने को मिलता है, ठीक है। तो सेम कंसेप्ट हम लोग यहाँ पे भी यूज करेंगे, हमको वी नॉट वोल्टेज मिलेगा, उस वोल्टेज को हम लोग मेजर कर लेंगे। तो यहाँ पे वी नॉट की हेल्प से हम लोग बता सकते हैं कि टेम्परेचर में कितना इंक्रीमेंट हुआ या डिक्रीमेंट हुआ, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई थिंक आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि यहाँ पे with the help of change in resistance of wire, और उस रेजिस्टेंस को हम लोग व्हीट स्टोन ब्रिज में कनेक्ट कर देते हैं, जिसके कारण क्या होगा, जो हमारा व्हीट स्टोन ब्रिज है वो अनबैलेंस कंडीशन में आ जाएगा। अनबैलेंस कंडीशन में आ जाने के कारण जो हमारा आउटपुट वोल्टेज है वो हमको मिलेगा, और उस आउटपुट वोल्टेज की हेल्प से हम लोग बता सकते हैं कि टेम्परेचर में क्या इंक्रीमेंट या क्या डिक्रीमेंट हुआ है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई थिंक ये चीज़ क्लियर हुई होगी। और अब बात की जाए वायर की, तो वायर कौन से मटेरियल का बना रहता है, तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपका प्लेटिनम वायर हम लोग यूज करते हैं। आप लोग कॉपर, प्लेटिनम, निकल, कोबाल्ट इनमें से किसी का भी वायर यूज कर सकते हो, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम आपका प्लेटिनम वायर यूज होता है। क्यों? क्योंकि इसकी जो थर्मल स्टेबिलिटी है, जो टेम्परेचर के साथ विथ स्टैंड करने की एबिलिटी है, वो बहुत हाई होती है, ठीक है। तो प्लेटिनम की सबसे खास बात यही होती है कि जो इसकी थर्मल स्टेबिलिटी होती है वो बहुत हाई होती है, ठीक। अब फ्रेंड्स जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो रेजिस्टेंस होता है वायर के अंदर वो क्या होता है, वो होता है हमारा rho L divided by A, ठीक है। तो यहाँ से आप बोल सकते हो कि जो हमारा रेजिस्टेंस है वो वायर के लेंथ के प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। सिमिलरली अगर हम लोग स्मॉल इंक्रीमेंट देखें, उस वायर के अंदर स्मॉल चेंज देखें, तो आप लोग ये भी बोल सकते हो कि जो डेल्टा आर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आएगा डेल्टा एल के। क्यों? क्योंकि जब आप लोग डिफरेंट डेल्टा आर ऐड करोगे तो आपको आर मिल जाएंगे। सिमिलरली जब स्मॉलर इंक्रीमेंट इन लेंथ आप ऐड करते जाओगे तो आपको लेंथ मिल जाएगी, ठीक है। तो इक्वेशन 1 से आप लोग इक्वेशन 2 निकाल सकते हो, और equation 2 divided by equation 1 करोगे तो आपको एक रिलेशन मिलेगा delta R divided by R proportional delta L by L, ठीक है। और इसको जब प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाओगे तो हमको मिल जाता है delta R by R equal to G into epsilon, ठीक है। जी है हमारा गेज फैक्टर। ये इक्वेशन ऑलरेडी हम लोग ने लेक्चर 12 के अंदर फिनिश की हुई है। तो फ्रेंड्स आई थिंक आपको सारी चीज़ें इस स्लाइड के अंदर क्लियर हुई होंगी। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो फ्रेंड्स लास्ट स्लाइड के अंदर हम लोग ने इक्वेशन निकाली थी delta R divided by R equal to G into epsilon, और जो हमारा एप्सिलॉन होता है वो क्या होता है हमारा लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, ठीक है। लेट से जी की वैल्यू 1 है तो हमको एक और इक्वेशन मिलेगी delta R divided by R equal to epsilon, ठीक है। अब स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में हम लोग ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि किसी पर्टिकुलर बॉडी का अगर हम लोग टेम्परेचर राइज या टेम्परेचर डिक्रीज करते हैं तो कुछ ना कुछ टेम्परेचर स्ट्रेन डेवलप होता है। तो टेम्परेचर स्ट्रेन की वैल्यू क्या होती है, वो होती है हमारी अल्फा इंटू डेल्टा टी, ठीक है। तो same alpha into delta T को यहाँ पे हम लोग स्ट्रेन की जगह पुट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो वायर हमारा कनेक्ट है उस बॉडी के साथ जिसका टेम्परेचर मेजर करना है, तो उस वायर का भी क्या हो रहा है कि टेम्परेचर आपका राइज हो रहा है। तो फ्रेंड्स फाइनली जो हमें इक्वेशन मिली वो है हमारी delta R divided by R equal to alpha into delta T, ठीक है। डेल्टा आर क्या है, change in resistance. Change in resistance को आप लोग कैसे लिख सकते हो, R F minus R I, ठीक है, फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक। तो यही चीज़ मैंने नीचे में लिखी हुई है। और जो आर है वो आपका इनिशियल जो रेजिस्टेंस है वो है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर इक्वेशन को delta R divided by R को हम लोग लिख सकते हैं R F minus R naught divided by R naught. तो फ्रेंड्स are not हमारा वायर का इनिशियल रेजिस्टेंस है, जब हमने उसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं किया है, जब हमने ना ही टेम्परेचर को इंक्रीज किया है और ना ही टेम्परेचर को डिक्रीज किया है, ठीक है। जस्ट इनिशिएट कंडीशन में जो वायर का रेजिस्टेंस था वो है ये हमारा are not, ठीक है। जब हम इसको फर्दर रीअरेंज करेंगे तो हमको इक्वेशन मिलती है R F equal to R naught bracket में one plus alpha into delta T. ये वही इक्वेशन है फ्रेंड जो हम लोग क्लास 9 से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, इसको आप लोग नोट डाउन कर लो। तो फ्रेंड्स समराइज किया जाए कि पूरे प्रोसेस में हो क्या रहा है, तो सबसे पहले क्या हो रहा है कि टेम्परेचर चेंज हो रहा है, वायर का जो टेम्परेचर है वो चेंज हो रहा है। वायर के टेम्परेचर चेंज होने के कारण जो रेजिस्टेंस है वो वेरी कर रहा है। रेजिस्टेंस वेरी कर रहा है तो उसको हम लोग व्हीट स्टोन ब्रिज की हेल्प से मेज़र कर ले रहे हैं वी नॉट, और इस वी नॉट की हेल्प से हम लोग मेज़र कर ले रहे हैं डेल्टा टी को, ठीक है। सिमिलरली फ्रेंड्स यहाँ पे जो डिवाइस रहती है वो काफ़ी एक्यूरेट रिजल्ट प्रोवाइड करती है, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा रेफरेंस पॉइंट रहता है वो जीरो डिग्री सेल्सियस रहता है, ठीक है। तो जीरो डिग्री सेल्सियस के रेफरेंस में हम लोग सारी चीज़ों को डील कर रहे होते हैं, तो वहाँ पे आपके एरर के चांसेस बहुत कम रहते हैं और एक्यूरेसी हमको इस पर्टिकुलर डिवाइस के अंदर हाई देखने को मिलती है, ठीक है। और इस चीज़ को आप लोग कोरिलेट भी कर सकते हो, जो हमारी इक्वेशन है R F equal to R naught bracket में one plus alpha delta T. तो यहाँ जो हमारा are not है वो बेसिकली क्या है, रेजिस्टेंस एट जीरो डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ से आप लोग इंटरप्रेट कर सकते हो कि इस डिवाइस के अंदर जीरो डिग्री सेल्सियस को रेफरेंस माना जाता है, ठीक है। और जनरली जो are not की वैल्यू रहती है वो हंड्रेड ओम रहती है, ठीक है। फ्रेंड्स ये याद करने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन में आपको सारी चीज़ें गिवन रहेगी, आपको अगर फॉर्मूला याद है तो आप लोग बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट कि इस डिवाइस के अंदर हम लोग जो वायर यूज करते हैं वो most of the time हम लोग मेटेलिक वायर का यूज करते हैं, ठीक है। आने वाली कुछ डिवाइसेस के अंदर हम लोग देखेंगे कि वहाँ पे हम लोग सेमीकंडक्टर मटेरियल का यूज करते हैं एज एन वायर, लेकिन इस पर्टिकुलर डिवाइस के अंदर हम लोग मेटेलिक वायर का यूज करते हैं और उसमें भी मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोग प्लेटिनम वायर का यूज करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोग को इस स्लाइड के अंदर सारी चीज़ें बहुत अच्छे से डिटेल में समझ में आई होंगी। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो फ्रेंड्स लास्ट स्लाइड के अंदर हम लोग ने देखा था कि जो rtd के लिए रिलेशन हमें मिला था वो था हमारा R T equal to R naught bracket में वन प्लस अल्फा टी, ठीक है। तो उस बेसिस पे जब हम लोग यहाँ पे एक कर्व ड्रॉ करते हैं वोल्टेज वर्सेस टेम्परेचर का, या बोल सकते हो रेजिस्टेंस वर्सेस टेम्परेचर का, तो आपको एक स्ट्रेट लाइन, ऑलमोस्ट एक स्ट्रेट लाइन देखने को मिलती है, ठीक है। बेसिकली ये कर्व हमारा रेजिस्टेंस वर्सेस टेम्परेचर का है, लेकिन क्योंकि हम लोग टेम्परेचर को मेजर कर रहे होते हैं वोल्टेज के रेफरेंस में, इसलिए आप बोल सकते हो वोल्टेज वर्सेस टेम्परेचर कर्व, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये जो कर्व निकल के आता है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आने वाले जो दो सेंसर्स हम लोग और कवर करने वाले हैं उसके अंदर भी इन कर्व को हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट इक्विपमेंट की तरफ जो है हमारा thermocouple. Thermocouple में जाने से पहले हमको दो टेम्परेचर बेस्ड इंपॉर्टेंट थ्योरम्स हैं उनके बारे में पता होना जरूरी है। तो फ्रेंड्स फर्स्ट थ्योरम है हमारी सीबैक इफेक्ट और सेकंड थ्योरम है हमारी पेल्टियर इफेक्ट, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं सीबैक इफेक्ट की, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या लिखा है, when we produce temperature difference between two junction of two electrical conductor an electrical field induced in the conductor and producing potential difference between the element, ठीक है। तो होता क्या है, यहाँ पे हम लोग दो डिफरेंट वायर लेंगे, ठीक है, दो डिफरेंट मटेरियल के वायर लेंगे और उनका जंक्शन बनाएंगे, ठीक है। एक जंक्शन पे हम लोग टेम्परेचर देंगे, या आप बोल सकते हो जिस पर्टिकुलर बॉडी का हमें टेम्परेचर मेजर करना है उसको एक जंक्शन पे रखेंगे और हम देखेंगे कि दूसरे एंड जो हमारा रेफरेंस जंक्शन होता है वहाँ पे हमको वोल्टेज डिफरेंस देखने को मिलता है, या आप बोल सकते हो पोटेंशियल डिफरेंस देखने को मिलता है। तो यही है हमारा सीबैक इफेक्ट। तो फ्रेंड्स बेसिकली हो क्या रहा है कि हमने यहाँ पे दो डिफरेंट वायर्स के जंक्शन बनाए हुए हैं, ठीक है। तो जंक्शन वन पे हम क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर राइज कर रहे हैं, या बोल सकते हो टेम्परेचर डिक्रीज कर रहे हैं, ठीक। उससे क्या होगा कि दोनों वायर क्योंकि अलग-अलग मटेरियल के हैं तो दोनों में, दोनों में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो आपके टेम्परेचर इंक्रीज करने के कारण इस पर्टिकुलर वायर के अंदर इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो दोनों में अलग-अलग रेट से फ्लो करेंगे, ठीक है। अब अलग-अलग रेट से फ्लो करेंगे तो इसके कारण क्या होगा, जो दूसरा जंक्शन है उस जंक्शन पे हमको डिफरेंट अमाउंट ऑफ करंट देखने को मिलेगा, या बोल सकते हो उस पर्टिकुलर जंक्शन पे हमको वोल्टेज डिफरेंस या बोल सकते हो पोटेंशियल डिफरेंस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एज एन ओवरऑल बात की जाए तो यहाँ पे एज एन इनपुट हम लोग दे रहे हैं टेम्परेचर और एज एन आउटपुट हमको क्या मिल रहा है, वोल्टेज ड्रॉप। ठीक है, तो हमने एक फिजिकल क्वांटिटी दी, उसके बिहाफ में हमको मिलता है एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो कि होता है सेंसर का फंक्शन। ठीक है, तो फ्रेंड्स आई थिंक ये चीज़ क्लियर हुई होगी। अब इसके जस्ट रिवर्स, सीबैक इफेक्ट के जस्ट रिवर्स अगर हम लोग आउटपुट को इनपुट से और इनपुट को आउटपुट से रिप्लेस कर दें तो हमको मिलता है पेल्टियर इफेक्ट।
मतलब है एज एन इनपुट यहाँ पे हम लोग वोल्टेज सप्लाई करेंगे और एज एन आउटपुट हमको यहाँ पे टेम्परेचर देखने को मिलेगा। ठीक है, तो देख लीजिए इसकी डेफिनेशन क्या है। When electrical current is applied through two different material, हमेशा याद रखिएगा यहाँ पे हम लोग दो डिफरेंट मटेरियल को लेते हैं। ठीक है, then a temperature difference is observed between two junctions. ठीक है, तो इसके कारण क्या होगा कि हमें जो अदर जंक्शन है वहाँ पे टेम्परेचर डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स आई थिंक आपको ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से डिटेल में समझ में आई होंगी। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे होंगे इस स्लाइड में हम लोग बात करने वाले हैं thermocouple की। सो फ्रेंड्स thermocouple भी आपका एक एग्जाम्पल है टेम्परेचर सेंसर का। ये बेसिकली सीबैक इफेक्ट पे वर्क करता है। सीबैक इफेक्ट क्या था, एज एन इनपुट अगर हम लोग टेम्परेचर दें तो एज एन आउटपुट हमको देखने को मिलता है वोल्टेज डिफरेंस। ठीक है, तो देख लीजिए सबसे फर्स्ट जो पॉइंट है हमारा यही है, it's principle based on Seebeck effect. Similarly second point है हमारा temperature measurement is done with respect to reference junction. ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास दो जंक्शन होते थे। पहला था हमारा फर्स्ट जंक्शन जहाँ पे हम लोग ऑब्जेक्ट के टच में सेंसर को लाएंगे, ठीक है, और दूसरा हमारा जंक्शन था जहाँ पे हमको वोल्टेज डिफरेंस देखने को मिलता था, या आप बोल सकते हैं पोटेंशियल डिफरेंस देखने को मिलता था। ठीक है, तो यही है हमारा सेकंड पॉइंट। सिमिलरली thermocouple के अंदर आप लोग एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि ये सीबैक इफेक्ट पे वर्क करता है, तो यहाँ पे हमेशा दो डिससिमिलर मेटल की बात करेंगे हम लोग। ठीक है, थर्ड पॉइंट पे आते हैं, thermocouple are used for very high temperature application, that mean minus forty nine degree Celsius to twenty three hundred degree Celsius. तो फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लोग स्टार मार्क कर लो। ये हमेशा याद रखिएगा कि thermocouple की जो वर्किंग रेंज है ये बहुत हाई रहती है, माइनस फोर्टी नाइन से twenty three hundred degree Celsius. Similarly next point है, error chances is also high as its working range is high. ठीक है, यहाँ पे क्या होता है कि जो हमारा एरर का चांसेस होता है वो बहुत हाई होता है, क्योंकि इसका जो वर्किंग रेंज है वो बहुत हाई है, माइनस फोर्टी नाइन से लेके ट्वेंटी थ्री हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक है। फ्रेंड्स इसको आप लोग सिंपली कोरिलेट भी कर सकते हो अगर आपको दो एरियाज़ के अंदर अपनी कमांड करनी है। पहला एरिया है जिसमें आपको रीजन दिया जाता है वन किलोमीटर का, ठीक है, और दूसरा रीजन है जिसमें आपको दिया जाता है थाउजेंड किलोमीटर। ठीक है, तो आपको एक किलोमीटर के अंदर सारी चीज़ों को कंट्रोल करनी है और एक है आपका थाउजेंड किलोमीटर का एरिया जिसके अंदर सारी चीज़ों को कंट्रोल करना है। तो किसमें आप बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को कंट्रोल कर पाओगे, तो आप बोल सकते हो फ्रेंड्स जो आपका वन किलोमीटर स्क्वायर का एरिया होगा उसके अंदर आप लोग सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से कंट्रोल कर सकते हो, प्रॉपर विजिलेंस वहाँ पे रख सकते हो। ठीक है, वाइल जो आपका थाउजेंड किलोमीटर स्क्वायर का एरिया है वहाँ पे हो सकता है कुछ ना कुछ छोटी मोटी एरर होने के चांसेस रहें।
ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे भी आप लोग इस चीज़ को इस तरीके से याद कर सकते हो कि thermocouple का जो वर्किंग रेंज है वो बहुत हाई होता है। वर्किंग रेंज बहुत हाई होने के कारण यहाँ पे एरर के चांसेस हाई रहते हैं in comparison with other devices, ठीक है। ऑलरेडी जो हमारा एप्लीकेशन एरियाज हैं उसकी बात कर ली हम लोग ने, ब्लास्ट फर्नेस, इलेक्ट्रिक फर्नेस, फिर गैस टरबाइन, इंजन एग्जॉस्ट, यहाँ पे हम लोग thermocouple का यूज करते हैं फॉर मेजरिंग द टेम्परेचर, ठीक है। एक और इम्पॉर्टेंट रिलेशन है जो आपको thermocouple के अंदर याद करना है, वो है हमारा delta V equal to alpha delta T, ठीक है। यहाँ पे जो अल्फा है वो है हमारा सीबैक कॉफिशिएंट, और ये चीज़ आपको हेल्प करती है इस particular voltage versus temperature curve को ड्रॉ करने के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये जो कर्व में आप लोग स्लोप देख पा रहे हो वो आ पा रहा है ड्यू टू सीबैक कॉफिशिएंट। ये जो सीबैक कॉफिशिएंट है ये वेरी करता है, उस बिहाफ पे आपको ये कर्व देखने को मिलता है, ठीक है। अब देखिए आपको ये कर्व याद रखना है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिमिलरली फ्रेंड्स बात की जाए यहाँ पे जो वोल्टेज डिफरेंस हमें देखने को मिलता है वो one to seventy five micro volt की रेंज में देखने को मिलता है। काफ़ी स्मॉल वोल्टेज है, लेकिन इतना छोटा जो वोल्टेज है वो हमको इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि ये जो डिवाइस है वो स्मॉलेस्ट से स्मॉलेस्ट इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट को टेम्परेचर के अंदर मेज़र करती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि यहाँ पे जो हम लोग दो डिसिमिलर मेटल का यूज करते हैं, बेसिकली क्या है कि जो हमारा thermocouple है वो सीबैक इफेक्ट पे वर्क करता है और सीबैक इफेक्ट के अंदर हम लोग दो डिसिमिलर मेटल को यूज करते हैं, ठीक है। तो अगर मोस्ट कॉमनली कौन से ऐसे दो डिसिमिलर मेटल है जिनका यूज किया जाता है thermocouple के अंदर, तो वो होते हैं हमारे क्रोमेल एंड एल्यूमेल, ठीक है। ये दोनों को मिला करके हम लोग thermocouple को बनाते हैं, ठीक। क्रोमेल का आप देख सकते हैं जो इसका स्पेसिफिकेशन है उसमें आपको 90% निकल और 10% क्रोमियम देखने को मिलेगा। सिमिलरली एल्यूमेल जो है उसके अंदर 95% nickel, 2.3% aluminium and rest amount silicon का, ठीक है। फ्रेंड्स बेसिकली इस डिसिमिलर मेटल को आप लोग याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। I hope आप लोग को इस स्लाइड के अंदर सारी चीज़ें बहुत अच्छे से डिटेल में समझ में आई होंगी। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो फ्रेंड्स इस स्लाइड में हम लोग बात करने वाले हैं थर्ड टेम्परेचर सेंसर की, जो है हमारा thermistor. और thermistor ऑलमोस्ट अपोजिट वर्क करता है rtd के, ठीक है। rtd के अंदर हमने देखा था जो टेम्परेचर था वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर था, यहाँ पे इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर रहता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको स्टार मार्क कर लीजिए कि thermistor के अंदर जो टेम्परेचर है वो रेजिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहता है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं फर्स्ट पॉइंट यही है हमारा, it follows the principle of decrease in resistance with increasing temperature, ठीक है। जस्ट अपोजिट है टेम्परेचर और रेजिस्टेंस का रिलेशनशिप, ठीक है। तो फ्रेंड्स हो क्या रहा है कि कोई भी अगर सॉलिड बॉडी है उसके अंदर हम लोग हीटिंग करते हैं तो हीट एक एंड से दूसरे एंड तक ट्रांसफ़र क्यों हो रही होती है, इलेक्ट्रॉन्स के वाइब्रेशन के कारण, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पे भी हो रहा है। जैसे ही thermistor को हम लोग ऑब्जेक्ट के साथ कांटेक्ट मिलाएंगे, उस ऑब्जेक्ट के साथ जिसका हमें टेम्परेचर मेजरमेंट करना है, तो ऑब्जेक्ट जैसे ही कांटेक्ट में आएगा तो इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो है वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है।
और इलेक्ट्रॉन का फ्लो अगर बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्लो जो हो रहे हैं वो अगर इंक्रीज होगा, तो आप बोल सकते हो कि जो रेजिस्टेंस है उस पर्टिकुलर वायर के अंदर वो डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। अगर करंट ईजिली फ्लो हो रहा है दैट मीन क्या कि जो रेजिस्टेंस है उस वायर का वो लो है, इसी कारण से क्या है कि जो करंट है वो ज़्यादा अमाउंट में फ्लो कर पा रहा है, ठीक है। या आप बोल सकते हो इलेक्ट्रॉन जो है वो उस पर्टिकुलर कंडक्टिंग वायर के अंदर बहुत ईजिली फ्लो हो पा रहे हैं, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे जो हमारा टेम्परेचर और रेजिस्टेंस का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन देखने को मिलता है, उसका बहुत हद तक रीजन रहता है क्योंकि जो थर्मिस्टर होते हैं वो जनरली सेमी कंडक्टर मटेरियल के बने होते हैं और सेमी कंडक्टर मटेरियल का जो अल्फा होता है, जो कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है, वो निगेटिव रहता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स बात की जाए कि as an semi conductor material हम लोग कौन से मटेरियल का यूज करते हैं, तो एग्जाम्पल में आप देख सकते हो सिंटर्ड मेटल ऑक्साइड या फिर आप लोग doped polycrystalline ceramic containing barium nitrate, इस मटेरियल का यूज करते हैं, ठीक है। इसका बस आप लोग एक आइडिया रखना, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपको चार स्टेटमेंट दिए जाते हैं और पूछा जाता है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो वहाँ पे आपको आइडिया होना चाहिए कि as an semiconductor material आप कौन सा मटेरियल यूज करते हो फॉर मेकिंग ऑफ थर्मिस्टर, ठीक है। तो फ्रेंड्स थर्ड पॉइंट हम लोग ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है कि सेमीकंडक्टर मटेरियल हम लोग यूज करते हैं फॉर मेकिंग ऑफ थर्मिस्टर, और सेमीकंडक्टर मटेरियल का जो अल्फा होता है कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन वो नेगेटिव रहता है, जिसके कारण से यहाँ पे हमको रेजिस्टेंस और टेम्परेचर के बीच में इन्वर्स रिलेशन देखने को मिलता है। वही बात की जाए rtd की, जो हमारा था रेजिस्टेंस टेम्परेचर डिटेक्टर, तो वहाँ पे एग्जैक्टली प्रोपोर्शनल रिलेशन देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पे हमें इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का रेजिस्टेंस और टेम्परेचर में रिलेशन देखने को मिल रहा है, वहाँ पे हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का रिलेशन देखने को मिलता है, ठीक है। और rtd जो है वो आपका हाई टेम्परेचर एप्लीकेशन में यूज होता है और इसीलिए हम लोग वहाँ पे प्लेटिनम वायर का यूज करते हैं, ठीक है। वहाँ पे हम लोग हमेशा मेटेलिक वायर की बात करेंगे rtd के अंदर, और थर्मिस्टर के अंदर हम लोग सेमीकंडक्टर मटेरियल की बात करेंगे। तो फ्रेंड्स थर्मिस्टर और rtd के अंदर आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। थर्मिस्टर आपका इन्वर्स रिलेशन फॉलो करता है, rtd आपका प्रोपोर्शनैलिटी का रिलेशनशिप फॉलो करता है। तो ये चीज़ें आप लोग बहुत अच्छे से याद रखिएगा। आई होप आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर होंगी। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो फ्रेंड्स लास्ट स्लाइड के अंदर हम लोग ने देखा कि रेजिस्टेंस और टेम्परेचर का जो रिलेशनशिप है थर्मिस्टर के अंदर वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का है, ठीक है। तो R inversely proportional to T, ठीक है। तो इसका जब आप लोग कर्व ड्रॉ करोगे तो आपको हाइपरबोलिक कर्व देखने को मिलेगा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक, ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होगे इस कर्व के अंदर, ठीक। तो ये चीज़ कर्व जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आप लोग बहुत अच्छे से याद रखिएगा। और आपको एक चीज़ और बता दें कि जो हमारे थर्मिस्टर हैं वो दो टाइप के हो सकते हैं, ठीक है, पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट और नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट पे बेस्ड।
लेकिन मोस्टली जैसा कि मैंने आपको बताया कि मोस्टली जो हम लोग मटेरियल यूज करते हैं वो नेगेटिव थर्मल एक्सपेंशन कोफिशिएंट वाले यूज करते हैं। तो इसलिए जब भी हम लोग बात करते हैं थर्मिस्टर के अंदर तो हम उन मटेरियल की बात करेंगे जिनका थर्मल एक्सपेंशन कोफिशिएंट नेगेटिव होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की। Thermistors are used for low temperature application, that mean temperature fluctuation is very less and accuracy is very high, ठीक है। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको लास्ट स्लाइड के अंदर बताया था कि अगर आपकी वर्किंग रेंज कम रहेगी तो जितनी कम आपकी वर्किंग रेंज रहेगी उतनी ही ज़्यादा आपके एक्यूरेसी के चांसेस रहेंगे। सेम चीज़ यहाँ पे भी हो रहा है कि जो आपका टेम्परेचर एप्लीकेशन है इस पर्टिकुलर थर्मिस्टर का, वो आपका एक लो रेंज के अंदर होता है, जिसके कारण से यहाँ पे एक्यूरेसी बहुत हाई देखने को मिलती है और फ्लक्चुएशन टेम्परेचर के अंदर एक लिमिटेड रहता है, ठीक है। सिमिलरली फ्रेंड्स बात की जाए इसके एप्लीकेशन एरियाज की, तो फर्स्ट पॉइंट है हमारा to monitor the temperature of battery packs while charging, ठीक है। तो जब हम लोग बैटरी पैक्स की चार्जिंग कर रहे होते हैं उस टाइम पे टेम्परेचर को मॉनिटर करने के लिए हम लोग यूज करते हैं थर्मिस्टर का। Similarly to monitor the coolant temperature inside the engine, engine के अंदर जो कूलेंट फ्लो हो रहा है उसके टेम्परेचर को मॉनिटर करने के लिए इसका यूज करते हैं। सिमिलरली फ्रेंड्स थर्ड पॉइंट है to monitor hot end of three D printers. Three D printer के अंदर जो हॉट एंड होता है उसको, या बोल सकते हो उसका टेम्परेचर मॉनिटर करने के लिए हम लोग यहाँ पे थर्मिस्टर का यूज करेंगे, ठीक है। और बहुत ढेर सारे ऐसे आपके होम अप्लायंसेस हैं जहाँ पे हम लोग इस थर्मिस्टर का यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल आपका रेफ्रिजरेटर हो गया, फ्रीजर्स हो गया, तो यहाँ पे टेम्परेचर को एक सर्टेन रेंज के अंदर कट आउट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं थर्मिस्टर एज एन सेंसर, ठीक है। सिमिलरली फ्रेंड्स तीनों टाइप के टेम्परेचर SensorsCapacitive के अंदर हम लोग ने वोल्टेज वर्सेस टेम्परेचर या बोल सकते हो रेजिस्टेंस वर्सेस टेम्परेचर कर्व को ड्रॉ किया है और मैंने यहाँ पे लाके तीनों को समराइज कर दिया है, ठीक है। तो ये कर्व आप लोग बहुत अच्छे से याद रखना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है for exam point of view, इस पर आपसे किसी भी टाइप का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो ये तीनों कर्व आप लोग अच्छे से स्टार मार्क कर लो, इसको याद करना, अच्छे से रिवाइज करके जाना, ठीक। तो फ्रेंड्स आई होप आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो फ्रेंड्स इस स्लाइड में हम लोग बात करने वाले हैं कैपेसिटिव एलिमेंट बेस्ड सेंसर की, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बेसिकली जो कैपेसिटेंस का कंसेप्ट है उसको यूज करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इसको जानने से पहले हमें कैपेसिटर के बारे में पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक बेसिक आइडिया जो हम लोग कैपेसिटर पढ़ते थे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स कैपेसिटर का मेन जो फंक्शन होता है वो होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर करना और जब कभी भी इंस्टेंट रिक्वायरमेंट हो उस टाइम पे उस एनर्जी को सप्लाई करना as in form of charge, ठीक है। चार्ज के फॉर्म में उस एनर्जी को सप्लाई करने का फंक्शन परफॉर्म करता है कैपेसिटर। तो फ्रेंड्स बात की जाए कैपेसिटर के कंस्ट्रक्शन की, तो यहाँ पे आपके पास दो पैरेलल प्लेट्स रहती हैं और उनके बीच में फील्ड रहता है हमारा डाइइलेक्ट्रिक, ठीक है। और इन दोनों प्लेट्स का कनेक्शन हम लोग कर देते हैं पावर सप्लाई से। तो जैसे ही पावर सप्लाई ऑन करते हैं तो इसमें क्या होगा कि एक प्लेट पे आपके पॉजिटिव चार्ज कलेक्ट हो जाते हैं और जो दूसरी वाली प्लेट है उस पर नेगेटिव चार्ज जनरेट हो जाते हैं, ठीक है। और आप बोल सकते हो इस फॉर्म में आपके पास एक इलेक्ट्रिकल एनर्जी स्टोर हो जाती है। तो लेट्स से फ्रेंड, ये दो प्लेट्स जो पैरेलल हैं इनके बीच की डिस्टेंस है स्मॉल डी, ठीक है, और इसके बीच में जो भरा है डाइइलेक्ट्रिक उसकी परमिटिविटी, एब्सोल्यूट परमिटिविटी है एप्सिलॉन, ठीक है, और इन दोनों प्लेट का जो एरिया है वो है कैपिटल ए, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम लोग कैपेसिटेंस की वैल्यू निकालें तो वो होती है हमारी C equal to A epsilon upon D, ठीक है। तो फ्रेंड्स डी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, दो पैरेलल प्लेट्स के बीच की डिस्टेंस है, ठीक है। एप्सिलॉन की बात की जाए तो ये होती है हमारी एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ डाइइलेक्ट्रिक, और इसको हम लोग एक और फॉर्म में लिख सकते हैं epsilon equal to epsilon naught into epsilon R, जहाँ पे एप्सिलॉन नॉट होता है हमारा परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम या आप बोल सकते हो फ्री स्पेस, ठीक है। सिमिलरली एप्सिलॉन आर होता है रिलेटिव परमिटिविटी, ठीक। तो ये चीज़ आप लोग जो फॉर्मूले हैं इनको बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। अब एरिया की बात की जाए तो एरिया कौन सा होता है? एरिया हमेशा जो प्लेट ओवरलैप कर रही होती हैं उनके बीच का एरिया होता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप लोग ये नीचे में जो डायग्राम देख पा रहे होगे इसमें फर्स्ट प्लेट है उसका एरिया है ए वन, सिमिलरली जो आपकी सेकंड प्लेट है जो नीचे में है उसका एरिया है ए टू, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम फॉर्मूला लगाएंगे कैपेसिटर का तो हमें मालूम है कैपेसिटर का फॉर्मूला तभी अप्लाई होगा जब दो पैरेलल प्लेट्स एक दूसरे से डी डिस्टेंस पे सेपरेट होंगी और उनके बीच में डाइइलेक्ट्रिक फिल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम लोग एरिया लिखेंगे तो वो हमारा ए टू होगा, ठीक है, ए वन नहीं होगा। ए वन इसलिए नहीं हो रहा फ्रेंड्स क्योंकि ए वन का कुछ ऐसा पार्ट भी है जो ओवरलैप में नहीं आ रहा है सेकंड प्लेट के साथ, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग सेकंड प्लेट का एरिया ले रहे हैं क्योंकि ये सेकंड प्लेट का जो एरिया है वो फर्स्ट के साथ ओवरलैप में है, या आप बोल सकते हो दोनों प्लेट के बीच में जो कॉमन एरिया है वो आपका सिर्फ ए टू है, ठीक है। आई थिंक आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब देखिए इसी सेम कंसेप्ट का यूज हम लोग अब करने वाले हैं, तो कुछ पॉइंट इसके बारे में जो हम लोग ने लिखा हुआ है इसको जान लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है capacitive element based sensor basically a non contact type sensor, ठीक है। Similarly it used for measuring linear displacement. यहाँ पे हम लोग लीनियर डिस्प्लेसमेंट को मेजर करने के लिए इस पर्टिकुलर टाइप के सेंसर का यूज करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस स्लाइड में जितने भी फॉर्मूले लिखे हैं ये आगे चलकर बहुत ज़्यादा यूज होने वाले हैं, तो इसलिए आप लोग इस स्लाइड के अंदर जितने भी फॉर्मूले हैं उसको नोट डाउन कर लो और एक दो बार एटलीस्ट रिवाइज कर लेना आफ्टर दिस लेक्चर, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई थिंक सारी चीज़ें क्लियर हैं, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में।
तो जैसा कि फ्रेंड्स हम लोग ने लास्ट स्लाइड के अंदर देखा था कि कैपेसिटिव बेस्ड एलिमेंट सेंसर का यूज हम लोग करने वाले हैं लीनियर डिस्प्लेसमेंट को मेजर करने के लिए, ठीक है। तो लास्ट स्लाइड के अंदर हमने देखा था दो प्लेट के बीच में हम लोग कैपेसिटेंस की वैल्यू निकाल सकते हैं, वो होती है हमारी C equal to A epsilon upon D, ठीक है। तो यहाँ पे जिस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का हमें लीनियर डिस्प्लेसमेंट मेजर करना होता है उससे एक प्लेट को कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टोटल तीन प्लेट्स दिख रही हैं, ठीक है। तीन प्लेट्स में जो आपकी सेकंड नंबर वाली प्लेट है, जो हमारी मिडिल की प्लेट है, ये बेसिकली कनेक्ट रहेगी हमारी ऑब्जेक्ट के साथ, उस ऑब्जेक्ट के साथ जिसका हमें डिस्प्लेसमेंट मेजर करना है। तो फ्रेंड्स इन पर्टिकुलर तीन प्लेट से हम लोग दो कैपेसिटर बना सकते हैं, ठीक है। तो पहला कैपेसिटर जो वन और टू के बीच में रहेगा, लेट से उसको हमने सी वन से रिप्रेजेंट किया है। सिमिलरली जो हमारा सेकंड और थर्ड प्लेट के बीच में कैपेसिटेंस मिलेगा हमको, या बोल सकते हो जो कैपेसिटर फॉर्म होगा, उसको हम लोग ने सी टू से रिप्रेजेंट किया हुआ है, ठीक है। अब लीनियर डिस्प्लेसमेंट जब हमारा प्लेट नंबर टू का होगा वो दो तरीके से हो सकता है, दो तरीके की पॉसिबिलिटी है। पहला जो आप लोग देख पा रहे होंगे कि plate number two to and fro motion perform कर रही है अलोंग एक्सिस टू, ठीक है। टू एक्सिस जो है, टू का जो लाइन ऑफ एक्शन है उसके अलोंग ये plate number two to and fro motion perform कर रही है। अब इससे चेंज क्या आएगा, इससे जो आपका ओवरलैपिंग एरिया है C equal to A epsilon upon D में जो एरिया है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। अर्लियर क्या था कि तीनों प्लेट एक दूसरे से ओवरलैप कर रही थी, तो किसी भी एक प्लेट का आप एरिया ले लोगे वो तीनों के बराबर हो जाएगा, चाहे ए वन ले लो, चाहे ए टू ले लो, चाहे ए थ्री ले लो, वो तीनों के लिए सेम रहने वाला है, क्योंकि तीनों की तीनों प्लेट स्टार्टिंग कंडीशन में ओवरलैप कर रही थी, ठीक है। अब प्लेट नंबर टू जो है वो लीनियर डिस्प्लेसमेंट का मोशन परफॉर्म कर रही है, जिसके कारण से जो ओवरलैप एरिया है वो अब चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो अब A one does not equal to A two does not equal to A three हो जाएगा, ठीक है। उस केस में जो आपका ओवरलैपिंग एरिया है वो बेसिकली चेंज हो जा रहा है। अब ओवरलैपिंग एरिया के चेंज हो जाने से जो हमारे कैपेसिटेंस की वैल्यू है C equal to A epsilon upon D, वो दोनों कैपेसिटर सी वन और सी टू के लिए वेरी कर जाएगी, क्योंकि एरिया यहाँ पे वेरी कर जा रहा है, ठीक है। सिमिलरली एक और केस है जब हमारा linear displacement up and down का मोशन परफॉर्म कर सकता है। जो प्लेट हमारी टू है वो ऊपर भी जा सकती है और नीचे भी जा सकती है। अब ऊपर और नीचे का जो लीनियर डिस्प्लेसमेंट का मोशन है उससे क्या चेंज आएगा, उससे डी की वैल्यू चेंज हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो डी वन और डी टू लिखा हुआ है, ये डी वन और डी टू वेरी करने लग जाएंगे, जिसके कारण जो आपका सी वन और सी टू है उसकी वैल्यू चेंज हो जाएगी, ठीक। तो आपने देखा कि दो तरीके से लीनियर डिस्प्लेसमेंट हम लोग यहाँ देख सकते हैं, आइदर टू एंड फ्रो और अप एंड डाउन, ठीक है। और इसके कारण आपका जो कैपेसिटेंस की वैल्यू है वो चेंज हो जाती है। अब इस कैपेसिटेंस का जो इक्विवेलेंट अमाउंट है इसको हम लोग व्हीट स्टोन ब्रिज में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। जैसा हम लोग ने रेजिस्टेंस के अंदर देखा था कि हम लोग एक वेरिएबल रेजिस्टेंस को अप्लाई कर रहे थे और वेरिएबल रेजिस्टेंस को अप्लाई करने के कारण जो हमारा व्हीट स्टोन ब्रिज था वो अनबैलेंस हो जा रहा था और हमें टर्मिनल के अक्रॉस एक
आउटपुट वोल्टेज देखने को मिल रहा था। एग्जैक्टली सेम चीज़ यहाँ कैपेसिटर के केस में भी अप्लाई होने वाली है। यहाँ पे स्टार्टिंग में जो हमारा व्हीट स्टोन ब्रिज रहेगा उसमें कैपेसिटर के अक्रॉस में कोई भी हमको आउटपुट वोल्टेज नहीं मिल रहा होगा, ठीक है। हम लोग सप्लाई करेंगे वोल्टेज की, एग्जैक्टली सेम है, आप समझ लीजिए रजिस्टर जो थे हमारे व्हीट स्टोन ब्रिज में उसको अब हम लोग ने कैपेसिटर से रिप्लेस कर दिया है और अब हमारा व्हीट स्टोन ब्रिज बैलेंस कंडीशन में है, ठीक है। जैसे ही आपका सी की वैल्यू वेरी करना स्टार्ट करेगी वैसे ही आपका जो व्हीट स्टोन ब्रिज है वो अनबैलेंस हो जाएगा और आपको फाइनली टर्मिनल के अक्रॉस वी नॉट वोल्टेज देखने को मिलेगा, आउटपुट वोल्टेज आपको देखने को मिलेगा। और इस आउटपुट वोल्टेज की हेल्प से आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो कितना डिस्प्लेसमेंट हमारे ऑब्जेक्ट ने किया। क्यों? क्योंकि जो आपका वी नॉट होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एक्स के, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई थिंक आपको इस स्लाइड में सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी अगर आप लोग ने लेक्चर नंबर 12 ठीक से अटेंड किया है, ठीक है। व्हीट स्टोन ब्रिज का बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट था, वो यहाँ पे यूज हो रहा है as in form of capacitance, ठीक है। रजिस्टर को हम लोग ने कैपेसिटर से रिप्लेस कर दिया है और व्हीट स्टोन ब्रिज की जो थ्योरम थी उसको अप्लाई कर दिया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई थिंक सारी चीज़ें बहुत अच्छे से डिटेल में समझ में आई होंगी। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो फ्रेंड्स लास्ट स्लाइड के अंदर जो हम लोग ने capacitive sensors देखा था उसका अगर एप्लीकेशंस एरिया की बात की जाए तो वो बेसिकली मेट्रोलॉजी के अंदर जो भी शेप एरर होते हैं, जो भी हम लोग ऑब्जेक्ट मैन्युफैक्चर कर रहे होते हैं, प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, उनके शेप में क्या-क्या चेंजेस आ रहा है, तो उसके डिस्प्लेसमेंट को मेजर करने के लिए हम लोग यहाँ पे कैपेसिटिव बेस्ड सेंसर का यूज कर सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली फ्रेंड्स सेकंड पॉइंट है हमारा optimize the rotation of spindles in various machine tools, example milling lathe, ठीक है। मिलिंग लेथ के अंदर जो भी हम लोग टूल यूज करते हैं वो बेसिकली स्पिंडल की हेल्प से रोटेट हो रहा होता है, तो उस स्पिंडल की रोटेशन में क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं उसको भी मेज़र करने के लिए, उसके डिस्प्लेसमेंट को मेज़र करने के लिए हम लोग capacitive sensors का यूज करते हैं। सिमिलरली ग्रीस लेवल मॉनिटरिंग, जो भी हमारी मशीन है वो रनिंग कंडीशन में होगी तो वहाँ पे हमें ग्रीस को कंटिन्यूअस अप्लाई करना रहता है, तो उसके लेवल को मॉनिटर करने के लिए हम लोग capacitive sensors का यूज करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम लोग ने देखा कि जो हमारे कैपेसिटिव बेस्ड सेंसर हैं उनका यूज हम लोग लीनियर डिस्प्लेसमेंट को मेजर करने के लिए करते हैं, ठीक है। एग्जैक्टली सिमिलर थिंग जो हम लोग लीनियर डिस्प्लेसमेंट को मेजर कर रहे हैं उसको मेजर करने के लिए एक और हमारे पास डिवाइस है, वो है LVDT। LVDT का फुल फॉर्म होता है लीनियर वेरिएबल differential transformer. कई जगह इसका नेम अलग तरीके से लिखा होगा, लीनियर वेरिएबल differential ट्रांसड्यूसर, ठीक है। तो बेसिकली ये जो आपकी LVDT है वो एक ट्रांसड्यूसर है, एक सेंसर है, ठीक है। ट्रांसड्यूसर के दो पार्ट होते हैं, सेंसर और एक्चुएटर, ये हम लोग ऑलरेडी जानते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कि LVDT का फंक्शन क्या होता है तो आप लोग बहुत आसानी से बता सकते हो कि ये लीनियर डिस्प्लेसमेंट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल के फॉर्म में चेंज करता है, ठीक है। LVDT
लीनियर डिस्प्लेसमेंट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, ठीक है। अब ये होता क्या है, it is a transducer which used for measuring linear displacement which works on the principle of mutual induction. ये चीज़ याद रखिएगा कि जो आपका LVDT होता है वो म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। कैसे वर्क करता है? म्यूचुअल इंडक्शन का प्रिंसिपल जैसा कि हम लोग transformer में पढ़ते थे, सेम चीज़ यहाँ पे अप्लाई होती है, ठीक है। इस चीज़ को अभी हम लोग और अच्छे से समझते हैं। तो नीचे में आप देख पा रहे होंगे इसका सेटअप। तो बेसिकली यहाँ पे दो टाइप की कॉइल है, पहला प्राइमरी कॉइल और दूसरा आपका सेकेंडरी कॉइल, ठीक है। प्राइमरी कॉइल इस पर्टिकुलर डायग्राम में जो मिडिल में कॉइल आपको दिख रही है वो प्राइमरी कॉइल है, और प्राइमरी कॉइल आपकी कनेक्टेड होती है एसी पावर सप्लाई सोर्स से, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एसी पावर सप्लाई सोर्स से कनेक्टेड है। और जो इस प्राइमरी के जस्ट राइट और लेफ्ट में आपकी वाइंडिंग दिख रही है इसको हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी वाइंडिंग, ठीक है। और ये दोनों आपस में सीरीज कनेक्शन से जुड़ी होती हैं, ठीक है। और ये सेकेंडरी वाइंडिंग की एक और खासियत है कि यहाँ पे जो नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं वाइंडिंग के अंदर, जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं वो सेम रहते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स जो आपकी सेकेंडरी वाइंडिंग है ये एक दूसरे को अपोज करती हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपकी जो लेफ्ट हैंड में सेकेंडरी वाइंडिंग है वो अगर 5 यूनिट का आउटपुट प्रोड्यूस कर रही है, या आप बोल सकते हो ईएमएफ प्रोड्यूस कर रही है, तो राइट हैंड साइड वाली माइनस फाइव यूनिट का आउटपुट प्रोड्यूस करेगी, ठीक है। मतलब है कि एज एन ओवरऑल जब आप लोग टोटल, क्योंकि ये दोनों सीरीज में कनेक्टेड है, तो जब आप टोटल ईएमएफ प्रोड्यूस देखोगे तो five minus five that mean zero, ठीक है। मतलब है कि लेफ्ट जितना प्रोड्यूस करेगा एग्जैक्टली राइट उसका अपोजिट प्रोड्यूस कर रहा होगा। अगर लेफ्ट वाला 5 प्रोड्यूस कर रहा है तो राइट वाला माइनस फाइव प्रोड्यूस कर रहा होगा, ठीक है। ऐसा क्यों हो रहा होगा फ्रेंड्स? क्योंकि ये दोनों आपस में सीरीज में कनेक्टेड हैं, साथ ही साथ इनमें जो कॉइल्स लगी हैं उनका नंबर ऑफ टर्न्स सेम है, ठीक है। नंबर ऑफ टर्न्स सेम है, जिसके कारण से जो भी ईएमएफ प्रोड्यूस हो रहा होगा, जो भी आपका आउटपुट प्रोड्यूस हो रहा होगा, वो दोनों अपोजिंग होगा लेकिन इक्वल इन मैग्नीट्यूड होगा, ठीक है। मैग्नीट्यूड में सेम रहेगा लेकिन उनकी जो डायरेक्शन है आप बोल सकते हो वो अपोजिंग होगी, ठीक। और फ्रेंड्स ये दोनों कॉइल, प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल, ये एक हॉलो सिलेंडर के अंदर में लगी हुई होती हैं, ठीक है। और ये हॉलो सिलेंडर का डिज़ाइन इस तरीके से होता है कि इसके अंदर हम लोग कोर का मूवमेंट स्टार्ट करते हैं। कोर बेसिकली क्या है, ये आपका एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल से बना हुआ एक मटेरियल है, एक आप बोल सकते हो एक तरीके से सिलेंडर है, ठीक है। सेकंड सिलेंडर आपका एक बाहर में आउटर सिलेंडर है जिसके ऊपर में आपकी कॉइल्स लगी हुई हैं। सिमिलरली अंदर में कोर है वो मोशन कर रहा है। कोर के मोशन से ही आपका जो ईएमएफ है वो वेरी करेगा, ठीक है। जो भी इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस होगा कोर के मोशन के कारण वो वेरी करेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स स्टार्टिंग में कोर आपका Middle of the hollow tube present रहेगा, ठीक है, एग्जैक्टली सेंटर पे रहेगा और इस कोर से आपका कनेक्ट रहेगा वो ऑब्जेक्ट जिसका आपको लीनियर डिस्प्लेसमेंट मेजर करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स जैसे ही ऑब्जेक्ट मोशन करना स्टार्ट करेगा, लेट से एक सेपर टूल है वो मूव करना स्टार्ट कर रहा है, अब उस टूल से कनेक्टेड है हमारा कोर, तो फ्रेंड्स कोर भी मोशन करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। स्टार्टिंग में क्या था कि जो आपका कोर था वो सेंटर में प्रेजेंट था, सेंटर में प्रेजेंट होने के कारण जो आपकी secondary winding left hand side में थी और जो आपकी secondary winding right hand side में थी कोर के, दोनों में इक्वल एंड अपोजिट नेचर के ईएमएफ इंड्यूस हो रहे थे। लेकिन अब कोर जैसे ही आपका लेफ्ट या राइट हैंड साइड में मोशन करेगा तो जिस साइड पे ये मोशन करेगा उस साइड पे जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा था उसकी वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी। तो लेट से friend core left hand side move करता है, ठीक है, तो कोर के लेफ्ट हैंड साइड में मूव करने के कारण जो सेकेंडरी वाइंडिंग आपकी लेफ्ट हैंड साइड में प्रेजेंट है उसके अंदर जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा होगा अब उसकी वैल्यू इंक्रीज कर जाएगी in comparison with secondary coil जो कि आपकी राइट हैंड साइड में प्रेजेंट थी, ठीक है। इसके कारण आपको नेट आउटपुट देखने को मिलेगा, ठीक है, या बोल सकते हो आपको एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल देखने को मिलेगा, ठीक। और इसी इलेक्ट्रिकल सिग्नल की हेल्प से हम लोग डिस्प्लेसमेंट को मेजर कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स अगर बात की जाए LVDT के मेन प्रिंसिपल की, तो वो होता है हमारा म्यूचुअल इंडक्शन का। म्यूचुअल इंडक्शन क्या होता है? प्राइमरी कॉइल जो है वो आपकी बैटरी से कनेक्टेड है, या बोल सकते हो ये एक डीसी पावर सोर्स से कनेक्टेड है, ठीक। अब जैसे ही यहाँ प्राइमरी कॉइल में करंट पास होगी तो इस करंट के कारण एक मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होगी, ठीक है, और सेम मैग्नेटिक फील्ड आपकी सेकेंडरी कॉइल पे ट्रांसफर होगी और इस मैग्नेटिक फील्ड के कारण ही आपका इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाएगी आपकी सेकेंडरी कॉइल में, या बोल सकते हो ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा इन सेकेंडरी कॉइल्स में, ठीक है। तो इस प्रिंसिपल को हम लोग बोलते हैं म्यूचुअल इंडक्शन। हमने जो पावर सप्लाई दी है वो सिर्फ प्राइमरी कॉइल में दी है, लेकिन इस पावर सप्लाई के कारण ईएमएफ आपका सेकेंडरी कॉइल में भी इंड्यूस हो जा रहा है with the help of induction principle, या बोल सकते हो with the help of mutual induction principle, ठीक। तो फ्रेंड्स बेसिकली हो क्या रहा है कि हमने प्राइमरी वाइंडिंग के अंदर करंट या बोल सकते हो डीसी पावर सोर्स को अप्लाई किया है। डीसी पावर सोर्स के कारण इस प्राइमरी वाइंडिंग के अंदर करंट फ्लो करेगी, जिसके कारण क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होगी। मैग्नेटिक फील्ड आपकी ट्रांसफर होंगी सेकेंडरी कॉइल्स में, और इसके कारण क्या होगा, सेकेंडरी कॉइल में भी जो ईएमएफ है वो इंड्यूस हो जाएगा। इसी प्रिंसिपल को हम लोग बोलते हैं म्यूचुअल इंडक्शन। और फ्रेंड्स आई होप इस स्लाइड के अंदर आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से डिटेल में समझ में आई होंगी। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो फ्रेंड्स लास्ट स्लाइड के अंदर हम लोगों ने देखा था कि पूरे सेटअप के अंदर दो सेकेंडरी कॉइल होती हैं जो कि सीरीज में कनेक्टेड होती हैं और दोनों अपोजिंग नेचर की होती हैं, ठीक है। तो आप लोग देख पा रहे हो सेम चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। सिमिलरली फ्रेंड्स मैंने कोर के लिए भी बताया था आपको, जो कोर होता है वो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का बना होता है, ये चीज़ याद रखिएगा, इसको स्टार मार्क कर लीजिए।
Core is attached to object to whom displacement is to be measure and also placed inside hollow tube. ये चीज़ हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि हॉलो ट्यूब के अंदर आपका कोर प्लेस्ड था और उसी कोर से कनेक्ट होता है ऑब्जेक्ट, उस ऑब्जेक्ट को कनेक्ट करते हैं जिसका हमें डिस्प्लेसमेंट मेजर करना होता है। ठीक है, अब आप देख लीजिए हो क्या रहा था। मैंने बताया था आपको स्टार्टिंग कंडीशन में जो कोर था वो सेंटर में प्रेजेंट रहेगा। ठीक, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ इस पर्टिकुलर डायग्राम के अंदर कोर स्टार्टिंग में सेंटर में प्रेजेंट है। ठीक है, और इस कोर के सेंटर में प्रेजेंट होने के कारण सेकेंडरी कॉइल जो आपकी लेफ्ट हैंड साइड में प्रेजेंट है एस वन और सेकेंडरी कॉइल जो कि आपकी राइट हैंड साइड में प्रेजेंट है जो है हमारी एस टू, इन दोनों पे exactly equal amount of E M F induce हो रहा है, या आप बोल सकते हो E one, let say S one जो हमारी सेकेंडरी कॉइल है उसमें ई एम एफ जो इंड्यूस हो रहा है उसकी वैल्यू ई वन है। सिमिलरली एस टू में जो ई एम एफ इंड्यूस हो रहा है उसकी वैल्यू ई टू है। तो ई वन और ई टू इस पर्टिकुलर कंडीशन में इक्वल रहेंगे, जिसके कारण जो नेट आउटपुट आ रहा होगा उसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो। ठीक है, नेट आउटपुट कैसे निकालोगे, E one minus E two. ठीक, क्योंकि दोनों इक्वल है इसलिए आउटपुट की वैल्यू जो होगी वो जीरो हो जाएगी जब हमारा स्टार्टिंग कंडीशन है। जैसे ही लीनियर डिस्प्लेसमेंट स्टार्ट करेगा, या बोल सकते हो जैसे ही हमारा सेपल टूल जो हमने कनेक्ट किया है इस कोर से वो स्टार्ट करेगा और ये लेफ्ट हैंड साइड में मूव कर रहा है, तो कोर भी हमारा लेफ्ट हैंड साइड में मूव करेगा। अब कोर जिस साइड मूव करेगा उस साइड पे जो ई एम एफ इंड्यूस हो रहा है उसकी वैल्यू इंक्रीज करेगी। ठीक है, तो इस पर्टिकुलर सेकेंड डायग्राम के अंदर जो ई वन की वैल्यू है वो इंक्रीज करेगी ई टू से। आप लोग इस पर्टिकुलर जो मैग्नेटिक फील्ड है उससे भी इस चीज़ को जज कर सकते हो। ठीक है, तो ई वन हो जाएगा ग्रेटर देन ई टू से, तो यहाँ पे आपको एक आउटपुट सिग्नल देखने को मिलेगा और इस आउटपुट सिग्नल से आप जो डिस्प्लेसमेंट है उसकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है, बेसिकली यहाँ पे हमारा जो मेन पर्पस था वो था इस सेंसर को समझना कि यहाँ पे कैसे आपका एक फिजिकल क्वांटिटी से एक इलेक्ट्रिकल आउटपुट देखने को मिल रहा है। ठीक है, और इस आउटपुट की वैल्यू क्या है, वो है हमारी E one minus E two. तो फ्रेंड्स आई थिंक आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से डिटेल में समझ में आई होंगी। और फ्रेंड्स कैपेसिटर का जो कंसेप्ट है उसको आप लोग बहुत अच्छे से एक एक फॉर्मूला नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले वीडियोस के अंदर उसका बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Thank you friends, thanks for watching this video, thank you.